Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे, आप लोग की वैकेशंस भी बहुत अच्छी तरीके से चल रही होगी और साथ में थोड़ा-थोड़ा पढ़ाई भी कर रहे होंगे यार। तो यार जरूर से कमेंट करके बताना कि कैसा चल रहा है सब। लेकिन दोस्तों आज का वीडियो बनाने का कारण क्या है, टाइटल एंड थंबनेल आपने देख ही लिया है दोस्तों। तो बेसिक तौर पे अगर देखा जाए तो वैकेशंस अगर आप प्रॉपर तरीके से एनालाइज करो तो वैकेशंस ऑलमोस्ट आधा खत्म हो गया। देखते ही देखते आप देखोगे तो एक महीने के आसपास हो गया है वैकेशन होके। एंड आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे, मुझे पता है, जिनके एक्स्ट्रा क्लासेस भी स्कूल्स में स्टार्ट हो गए होंगे। हो सकता है कहीं आपने ऑफलाइन क्लासेस अगर ट्यूशंस लगाए होंगे तो वहां पे भी extra classes point of view चीजें चल रही होगी, I know that, ठीक है। लेकिन बात वो नहीं है, बात यह है दोस्तों कि क्या अब वो समय आ गया है कि हमें अपनी स्टडी को एकदम अच्छी तरीके से स्टार्ट कर देना होगा? क्या वो समय आ गया है कि हमें जो टेंथ का बोर्ड एग्जाम देना है next year in the month of March, तो क्या उसको हम अभी से देख सकते हैं? क्या अगर अभी से हम प्रिपरेशन, एक स्ट्रैटेजी बना के, एक प्लानिंग बना के अगर चले तो उस बोर्ड एग्जाम में 90 टू 95% हम ला सकते हैं? तो ये सभी सवाल मुझे पता है आप सभी के मन में कंटिन्यूअस चल रहे होंगे और चलना भी चाहिए। और अगर आपके मन में नहीं चल रहे हैं ना, कुछ ऐसे स्टूडेंट्स भी होंगे जो सिर्फ और सिर्फ वैकेशन एंजॉय कर रहे होंगे, तो मैं आपको एक चीज बोलना चाहूंगा, थोड़ा सा संभल जाओ, क्योंकि अगर आपके ड्रीम्स बड़े हैं, अगर आपके गोल्स ऊंचे हैं, बड़े हैं, तो डेफिनेटली आपको बहुत पहले से ही मेहनत करना स्टार्ट करना होगा, क्योंकि आखिरी बॉल पे छक्का सिर्फ महेंद्र सिंह धोनी ही लगा सकता है और गिने चुने प्लेयर से वही लगा सकते हैं कि नहीं। देखो ऑफेंड मत होना, मैं एम एस धोनी फैन हूं, इसके लिए मैं उनका ही नाम लेता हूं, इसलिए there are so many players जो लगा सकते हैं। लेकिन मुझे एक बात बताओ, हर आखिरी बॉल पे छक्का मारना, अगर इसका प्रोबेबिलिटी निकाला जाए तो कितना ऐसा चांस होगा कि आप हर बार मार ही पाओगे? देखो बहुत कम चांस होगा। देखो मैच में भी ऐसा ही होता है, बहुत कम ऐसे चांस आते हैं जिसमें आखिरी बॉल पे छक्का लगता है, नहीं तो मैच तो लोग हार ही जाते हैं। तो क्यों यार आखिरी बॉल पे छक्का मारने का कंडीशन ही क्यों लाने देना है? क्यों ना हम स्टार्टिंग से ही सिंगल डबल सिंगल डबल खेलते रहे और लास्ट में सिर्फ एक या दो रन मात्र रह जाए, उसको भी हम लोग फटाफट से कंप्लीट कर दे, जो हमारे गोल है उसको अचीव कर पाए। जी हाँ दोस्तों, तो क्रिकेट का एग्जांपल देके कर रहा था, that's why चीजें, देखो क्रिकेट मेरा फेवरेट है, आईपीएल भी चल रहा है, तो यार बेस्ट एग्जांपल। लेकिन चलो वो बात नहीं करेंगे, आज मैं सीधा टॉपिक पे आता हूं आपके लिए, जो कि है हमारे लिए टेंथ स्टैंडर्ड के लिए इस साल का एक बेहतरीन प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी वीडियो, यानी कि टेंथ स्टैंडर्ड का full year starting from this month, ये मई का महीना चल रहा है, ठीक है, ये मंथ से शुरुआत करेंगे, मार्च के महीने तक आपको क्या करना चाहिए, पूरा मंथ वाइज प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी लेकर आया हूं, वन बाय वन देखेंगे। ये वीडियो को आप लोग पूरा देखोगे, बीच में छोड़ के गए तो देखो आप लोग को बहुत सारी चीजें समझ में नहीं आएगी, तो एंड तक देखना, स्टार्टिंग से लेके एंड तक एक सेकंड में मिस नहीं करना है, ठीक है। तो 2023-24 वाले बच्चे टेंथ के तैयार हो जाओ, बहुत मजा आने वाला है इस साल आपके लिए, ठीक है। साथ ही में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट हो जाओ, ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, फॉलो कर लेना, कुछ भी क्वेश्चन टैग करना है, मेंशन करना है, सब कुछ आप कर सकते हो, ठीक है। तो चलो शुरुआत करेंगे टॉपिक की। अब देखो ध्यान से समझना इस चीज को, कि वैकेशन तो चालू है लेकिन स्टार्ट में आपको स्टडी भी अपना चालू रखना है और यही बेस्ट टाइम है स्टार्ट करने का प्रिपरेशन। क्योंकि देखो क्या होता है कि हम वैकेशन एंजॉय करते तो है, लगभग जून आ जाता है, पता ही नहीं चलता कब जून आ गया। जून के बाद एक महीना स्कूल में पढ़ाया जाता है चीजें, और उसके बाद हम लोगों को कंफ्यूजन हो जाता है कि हम स्टार्ट कहां से करें। वो सब करते करते पता चला फर्स्ट यूनिट टेस्ट आ जाता है, तो बच्चे बहुत पीछे रह जाते हैं और एंड टू एंड हमें बहुत लोड आ जाता है in the month of January February. आपके अंदर इतना दबाव, इतना प्रेशर आ जाता है कि आप बर्दाश्त नहीं कर पाते और इसीलिए आपके जो परसेंटेज आपने सोचे होते कि मैं नाइनटी निकालूंगा, नाइनटी फाइव निकालूंगा, वो नहीं आ पाते। बच्चा सिक्सटी सेवेंटी परसेंट लाके ही सेटिस्फाई हो जाता है। तो ये आपके साथ नहीं होना चाहिए, तो एक स्ट्रैटेजी की जरूरत है। तो अगर आप देखोगे तो ये मई का महीना है। इस साल जो मार्च में जो बोर्ड एग्जाम हुआ था वो तीन मार्च से स्टार्ट हुआ था, लगभग हिंदी मीडियम मराठी मीडियम का पकड़ेंगे तो दो मार्च से स्टार्ट हुआ था। आज तारीख है तीन, ये वीडियो हो सकता है चार तारीख को चला जाए, ठीक है। तो यानी कि अगर मैं एक प्रॉपर तरीके से पॉइंट ऑफ व्यू वाली बात करूं आप लोग को कि मई का महीना से लेके मार्च तक महीना, मतलब कुल मिला के आपके पास दस महीना टाइम है, टेन मंथ टाइम है। तो लास्ट में मैंने लिखा हुआ है ओनली, यस दोस्तों दस महीना ओनली, मतलब मात्र दस महीना बचा है। आपको पूरा टेंथ स्टैंडर्ड का हर सब्जेक्ट का पूरा पूरा सिलेबस पढ़ना है। पता है ना टेंथ स्टैंडर्ड में पूरा बुक आता है, सिर्फ पांच के लास्ट के पांच चैप्टर, लास्ट के चार चैप्टर ऐसे नहीं आते, आपको पूरा पूरा सिलेबस पढ़ना पड़ता है हर एक सब्जेक्ट का, और एक ही दिन एक ही एग्जाम होता है, पूरे पंद्रह बीस चैप्टर जो भी रहेंगे उसका होता है, ठीक है। तो मैं आपको एक और चीज बताऊंगा, हमारे चैनल JR Tutorials के ऊपर all the syllabus are completed, all the lecture videos, her subject का हर चैप्टर जो चाहिए आपको मिल जाएगा, आपको बस पढ़ाई करते रहना है। वीडियोस सेक्शन में आप चेक कर लेना, या फिर हमने हर एक standard wise subject wise playlist तैयार किया हुआ है, प्लेलिस्ट के सेक्शन में जाके आप देख के पढ़ सकते हो, या फिर डायरेक्टली सर्च करो यूट्यूब पे, हमारे वीडियोस मिल जाएंगे, पढ़ाई स्टार्ट कर देना, ठीक है। साथ ही में हमारा JR Tutorial का एप्लीकेशन जिन्होंने डाउनलोड नहीं किया करके रख लो, क्योंकि उसके ऊपर प्रीमियम कोर्स आएंगे। यूट्यूब पे तो फ्री ऑफ कॉस्ट हर एक चीज दे दिया, लेकिन प्रीमियम कोर्स भी आने वाले हैं जो कि आपके लिए बहुत यूजफुल होगा और आपको मजा आएगा, आपको पसंद भी आएगा, ठीक है। तो सपोर्ट बनाए रखना। अब आ जाते हैं प्रॉपर तरीके से स्ट्रैटेजी वन बाय वन बताने वाला हूं, ध्यान से समझना। टोटल मैंने इस वीडियो को पांच स्ट्रैटेजी में डिवाइड किया। ये है number one strategy, strategy number one, ध्यान से समझना। पहला, मई और जून का महीना, ये जो मई का महीना चल रहा है, अगला जून का महीना। तो मई और जून के महीने की अगर मैं बात करूं तो इसमें आपको डीपली स्टडी करना है, समझने की कोशिश करना है, रीड करना है चैप्टर्स को, टेक्स्ट बुक ले लो, चैप्टर्स को रीड करो, क्या क्या चीजें दी हुई है उसको कोशिश करो समझने की, आपके सब्जेक्ट किस बारे में, क्योंकि नाइन्थ में आपने जो चीज पढ़ा अभी वो नहीं है, अब वो टेंथ है, टेंथ में चीजें अलग होती है, तो उसको समझने की कोशिश करो। नहीं समझ में आ रहा है, स्टार्ट वॉचिंग our video, जितना हो सके हमारे वीडियो देखना स्टार्ट कर दो। पहला चैप्टर क्या है समझ लो, हेरिडिटी एंड वेरिएशन है, स्टार्ट करो साइंस टू का पहला चैप्टर, साइंस वन ग्रेविटेशन, समझो कि क्या बोल रहा है इसमें, एसएसटी का पहला चैप्टर, ठीक है ना, हिस्ट्री का पहला चैप्टर हिस्टोरियोग्राफी, इसमें क्या पढ़ा है, ये सभी चीज मैंने पढ़ा रखा है दोस्तों, आप लोग के लिए बहुत हेल्प होगा। कॉन्सेप्ट क्लियर करना स्टार्ट कर दो। यही जो मई और जून का महीना है इसमें आपके ऊपर लोड उतना नहीं है, तो आप अपना टाइम लेके अपना एक एक बोलते हैं ना कि मुझे दो घंटा एक घंटा जो भी आपका टाइम है, विदाउट एनी प्रेशर आप पढ़ना स्टार्ट कर सकते हो। चेक चैप्टर वाइज वेटेज, ये हमने कई सारे वीडियोस में बताया हुआ है कि कौन से चैप्टर का कितना वेटेज है, यानी कि वो चैप्टर कितने मार्क्स के लिए आता है। वेटेज का मतलब क्या है कि वो चैप्टर बोर्ड में कितने मार्क्स के लिए आता है। लेट सपोज साइंस में टोटल 10 चैप्टर है, साइंस वन में, साइंस टू में टोटल 10 चैप्टर है, तो साइंस वन का पहला चैप्टर कितने मार्क्स का आता है, तीन मार्क्स का आता है, चार मार्क्स का आता है, मतलब उसके ऊपर क्वेश्चंस कितने मार्क्स के पूछे जाते हैं। ऐसे हमारे वीडियोस प्रेजेंट है। वैसे तो आप ऑनलाइन गूगल पे भी सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा, कोई चिंता वाली बात नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए, आपको सिलेक्टेड होना चाहिए कि यार पहला चैप्टर, दूसरा चैप्टर, इसमें से ये तीन मार्क्स का आता है, इसमें से ये तीन मार्क्स का आता है, इसमें से तीन मार्क्स का आता है, मतलब ये चैप्टर तीन तीन मार्क्स का नौ मार्क्स तो इधर ही हो गए। इस प्रकार से प्लानिंग करनी होती है और मैंने कई सारे वीडियोस में बताया हुआ है। और एक चीज दोस्तों, अगर यहां तक अगर आ, आ गए हो टेंथ का तो मैं स्ट्रैटेजी वीडियो में बता रहा हूं, लेकिन अगर आपके कोई छोटे भाई बहन है जैसे सेवंथ एट नाइन्थ स्टैंडर्ड तक है, उनको भी अगर स्ट्रैटेजी वीडियो चाहिए उनको एक बार पूछना, तो मैं जरूर से ऐसे ही टाइप का वीडियो बता दूंगा। तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना कि सेवंथ एट नाइन्थ के लिए भी ऐसे ही फुल ईयर का स्ट्रैटेजी वीडियो चाहिए क्या, डेफिनेटली मैं वीडियो बना दूंगा, ठीक है। अब मैथ्स को आप एनालाइज कर सकते हो, जैसे आपने एसएसटी और साइंस सब्जेक्ट को एनालाइज किया, यहाँ पे मैथ्स को एनालाइज कर सकते हो। एसएसटी का स्टोरी लाइन पढ़ सकते हो कि क्या है उस चैप्टर में, किस बारे में स्टोरी दिया हुआ है। ऐसे चैप्टर वाइज हमने स्टोरी के फॉर्म में वीडियोस एक्सप्लेन किए हुए हैं, तो वीडियोस आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा। तो ये मई और जून के महीने में आपको बस यही करना है, ताकि चीजें को आपको समझ में आ जाए कि ये टेंथ है क्या, पूरा सब्जेक्ट किस बारे में, क्या क्या चैप्टर्स है, हर एक चैप्टर के नाम आपको लर्न हो जाने चाहिए, उसके अंदर कंटेंट्स क्या है वो आपको पता होना चाहिए एटलीस्ट। मैं क्वेश्चन आंसर्स की बात ही नहीं कर रहा हूं, ये आपको एनालाइज करना है। ये दो महीने में आपने एनालाइज कर दिया, फिर आ जाता है हमारा स्ट्रैटेजी नंबर टू। अब ये है क्या स्ट्रैटेजी नंबर टू? ये अगर आप देखोगे तो जुलाई का महीना जो आता है ये बहुत क्रिटिकल महीना है। क्यों? क्योंकि इसमें आपको लर्निंग स्टार्ट करना पड़ेगा। क्यों लर्निंग स्टार्ट करना पड़ेगा? क्योंकि लगभग जुलाई एंडिंग और अगस्त स्टार्टिंग के आसपास ही आपका पहला एग्जाम यानी फर्स्ट यूनिट टेस्ट आने वाला होता है आपके स्कूल में। तो आप लर्न करना स्टार्ट कर दो, क्योंकि मई और जून के महीने में आपने चीजें समझा, अब आपको कॉन्सेप्ट के साथ साथ आपको लर्निंग करना पड़ेगा। क्या लर्निंग करना पड़ेगा? क्वेश्चन आंसर्स को लर्न करना पड़ेगा। क्वेश्चन आंसर्स को साइंस, एसएसटी ऐसे सब्जेक्ट्स के बड़े बड़े आंसर्स होते हैं, उसको आपको लर्न करना पड़ेगा, ठीक है। उसके कॉन्सेप्ट के लिए आप हमारे वीडियोस देख सकते हो, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर करवा के दे देंगे आपको। मैथ्स का कॉन्सेप्ट वीडियोस देख के समझ सकते हो कि स्टेप्स क्या है, कैसे सॉल्व करना है, कौन से टाइप का एग्जांपल कैसे सॉल्व होता है, उसके एग्जांपल्स उठाओ, प्रैक्टिस सेट में से प्रैक्टिस करो जितना हो सके, जहां अटकोगे वीडियोस देख लो कि सर ने कैसे सॉल्व करा है, ये आप कर सकते हो। तो पूरा जुलाई का महीना इस प्रकार से आप अपना बिता सकते हो। और जैसे अगस्त आ जाएगा, जैसे मैंने बोला कि आपका क्या आ जाएगा, फर्स्ट यूनिट टेस्ट का एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा मोस्ट ऑफ the school में। तो यार उसके लिए आपका प्रिपरेशन और रिविजन जितना हो सके दबा के करना है और प्रैक्टिस मैथ्स का जो भी एग्जाम्पल है उसको प्रैक्टिस करना है। तो इस तरीके से आपका जुलाई एंड अगस्त जो है वो बीत जाएगा। ये था आपका स्ट्रैटेजी नंबर टू। फिर अभी आएगा नेक्स्ट मंथ जो कि आएगा आपके लिए स्ट्रैटेजी नंबर थ्री। अभी जो स्ट्रैटेजी नंबर थ्री अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसमें आपको सितंबर पे फोकस क्या करना है। सितंबर का मंथ बहुत क्रूशियल है, इसमें आपको मेमोराइज करना है। Start memorising concept videos and answer. मतलब क्या है कि पहले तो आपको कॉन्सेप्ट समझना है, जितना हो सके चैप्टर बाय चैप्टर आपको बढ़ते जाना है आगे। पहले चैप्टर का वीडियो देख के हो गया, उसको लर्न किया, सेकंड चैप्टर का वीडियो देख के हुआ, उसको लर्न किया, थर्ड चैप्टर का, ऐसे करते करते आपको आगे बढ़ना है। वीडियोस के साथ साथ उसके आंसर्स को भी लर्न करना शुरू करना है, क्योंकि अब समय आ गया आपको लर्न करने का। तो ये सितंबर का महीना आप स्टार्ट कर सकते हो। उसी प्रकार मैथ्स का कॉन्सेप्ट हो गया, वीडियोस देखो, उसको जितना हो सके अलग अलग एग्जाम्पल्स को सॉल्व करो।
और आपका लगभग बहुत सारी चीजें पढ़ के हो जाना चाहिए। फिर आपका नेक्स्ट मंथ आ जाएगा अक्टूबर। अक्टूबर मंथ में क्या कर सकते हो आप, प्लानिंग कर सकते हो। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है हर एक बच्चे के लिए प्लान करना। देखो मैं अपनी तरफ से तो प्लानिंग आपको बता रहा हूं, लेकिन अपनी तरफ से आपको प्लानिंग करना है। क्या करना है कि देखो आपको पता होना चाहिए कि how much percentage you want to score. समझ लो कि एक बच्चे आप लोग हो, आप लगभग अक्टूबर के महीने में आ गए, मतलब आपने मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, पांच महीना आपने पढ़ाई किया। अब आपको खुद को एक रियलाइजमेंट हो जाएगा कि यार मैं किस प्रकार का बंदा हूं, क्या मैं एक टॉपर बंदा हूं कि एवरेज बंदा हूं कि यार मैं लगभग पास होने वाला बंदा हूं। तो आपको एक एनालाइज हो जाएगा और फिर आप प्लान कर सकते हो। क्या प्लान कर सकते हो कि यार अक्टूबर आते आते आपको समझ में आ जाना चाहिए कि यार मैं 95% ला सकता हूं, 90% ला सकता हूं कि नहीं। क्योंकि अगर आपको लगता है कि मैं 80% ला सकता हूं, मतलब आप 90% ला सकते हो, मेहनत करना है, समझ में आ रहा है। तो हमेशा 10-15% एक्स्ट्रा पकड़ के चलो, क्योंकि कोई भी चीज इंपॉसिबल नहीं होती। अगर आप मानोगे कि मैं एक 80% वाला बच्चा हूं तो क्या मैं 90 95 नहीं ला सकता हूं? बिल्कुल ला सकता हूं, क्योंकि अभी आपके पास टाइम है। तो अक्टूबर से ही आप डिसाइड कर लो कितना परसेंट लाना है और उसके अकॉर्डिंगली एकदम हार्ड कोर स्टडी करना स्टार्ट कर दो। फिर आ जाएगा नवंबर, और नवंबर में होते हैं मिडल टर्म एग्जाम्स, यानी half yearly exam, mid term exams बोलते हैं, ठीक है ना। तो ये एग्जाम स्टार्ट हो जाते हैं और लगभग दिवाली का वैकेशन लग जाता है। दिवाली के वैकेशन में 5 8 10 दिन आप एंजॉय कर सकते हो, बाकी थोड़ा चिल कर सकते हो और अपना जो स्टडी है वो कंटिन्यू कर सकते हो। तो इस प्रकार से आपका आधा साल यहाँ पे खत्म होता है नवंबर तक। फिर आता है असली पड़ाव, यानी कि अब जो महीना आएगा इसमें क्या करना है, स्ट्रैटेजी नंबर 4, दिसंबर का महीना आ गया, क्या करना है, स्टार्ट कंप्लीटिंग योर सिलेबस, क्योंकि अब समय आ गया है कि आप अपना पूरा का पूरा सब्जेक्ट का हर चैप्टर्स को फटाफट से लर्न करो, उसके कॉन्सेप्ट को समझ के, वीडियोस देख के कॉन्सेप्ट समझ के उसको लर्न करके खत्म करके रख दो। यानी कि आपको पूरा सिलेबस आपको पढ़ना है, मतलब क्या करना पड़ेगा, दिन और रात एक करके मेहनत करके पढ़ना है, हार्ड कोर स्टडी करना है एकदम, ठीक है। क्वेश्चन आंसर्स को लर्न करना है, हार्ड कोर स्टडी करना है, दिसंबर भर पूरा ये करना है और जनवरी में भी आपको यही करना है कि हर सब्जेक्ट का सिलेबस आपको कंप्लीट कर देना है, उसका कॉन्सेप्ट समझ में आ जाना चाहिए, लर्निंग करके हो जाना चाहिए आप लोग का, कॉन्सेप्ट शुड बी कंप्लीटेड। मतलब इन शॉर्ट ये दिसंबर और जनवरी का महीना दोनों मिला के कंबाइन करके आपको पूरा सिलेबस आपके कंप्लीट करके रख देना है। यानी कि जनवरी खत्म होते होते, जनवरी एंड होते होते आपका सिलेबस भी पढ़ के एक बार कंप्लीट हो गया होगा, ठीक है। अब समझ में आ गया कि जनवरी हो गया, अभी तो हमारे पास टाइम है ना, जनवरी में मैंने सिलेबस कंप्लीट करवा दिया, आपने पूरा लर्न कर दिया, क्योंकि यार जनवरी में करोगे तभी तो यार हमारा आखिरी पड़ाव स्ट्रैटेजी नंबर 5, फरवरी के महीने में क्या करोगे, हार्ड कोर रिवीजन करोगे। जी हां दोस्तों, कितना भी कोई अच्छा पढ़ ले, अगर लास्ट के महीने में एक महीना प्रॉपर टाइम लेके अगर वो बच्चा रिवीजन नहीं करेगा तो बहुत सारी चीजें वो भूल जाएगा और आपके मार्च के में एग्जाम्स के, बोर्ड एग्जाम्स के टाइम वो चीजें नहीं लिख पाएगा, उसको ध्यान से उतर जाएगा वो चीजें। तो इसको समझो मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं। तो हार्ड कोर रिवीजन होना चाहिए, ठीक है। हमने पिछले साल, मतलब इस साल जिन्होंने बोर्ड एग्जाम दिया था 2023 में, उनके लिए उड़ान बैच लॉन्च किया था, लाइव पढ़ाया था, रिवाइज कराया था, हर चीज एक महीना लगातार चला था लाइव हमारे चैनल पे। आप लोग को भी दूंगा, तो उनको उड़ान पढ़ाया था।
आपके लिए क्या रहेगा, उड़ान बैच 2.0, <laughs> दूसरा साल है ना ये, तो उड़ान बैच 2.0 रहेगा बहुत मजेदार तरीके से, और आप लोगों को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के पेपर्स को भी प्रैक्टिस करवाया जाएगा, जितना हमसे हो सकेगा हम चीजें करवाएंगे। इसके लिए मैं बोल रहा हूं यूट्यूब पे तो हमारे साथ बने रहना, लेकिन ऐप पे हमारा JR Tutorials का जो ऐप है उसको भी इंस्टॉल करके रख लो, रजिस्टर लॉगिन करके रख लो, क्योंकि उस पर भी बहुत सारी चीजें आपके लिए करवाई जाएगी। ठीक है, समझ में आ गया? तो मेरी तरफ से ऑल द वेरी बेस्ट। कुल मिला के ये थे टोटल 5 स्ट्रैटेजी जो पूरे साल भर एनालाइज करके मैंने आपको बताया हुआ है। अब इसके अकॉर्डिंगली हम भी मेहनत करेंगे और आप भी हमारे साथ मेहनत करना, क्योंकि यार मेहनत से ही सफलता मिलेगी। There is no shortcut to success. यही एकमात्र तरीका है जो भी आपके मन में प्लान है, जो भी आपके मन में गोल है, वो अचीव करने का। ठीक है, समझ में आ गया? तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूं कि ये जो स्ट्रैटेजी था, प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी, आपको समझ में आया होगा। इसी के साथ वीडियो को एंड करता हूं। वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, अपने सभी दोस्तों के साथ, जितने भी बच्चा 10वीं में होगा हर एक को शेयर कर देना। और पहली बार चैनल पे आए हो दोस्तों तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना, ताकि आप लोगों को वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे एक और न्यू वीडियो में। तब तक के लिए thank you and good bye.